Subscribe to my channel for more amazing content.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सब लोगों का मेरे चैनल पर। मुझे उम्मीद है आप सब लोग अपने जीवन में काफी कुछ अच्छा कर रहे होंगे। दोस्तों जैसे कि आप लोग सामने पढ़ ही सकते हैं कि RTX 3050 और RTX 3050 Ti और RTX 3060 graphic card जो है लेनोवो की लिस्ट पे अपीयर हो चुके हैं। इस न्यूज को मैं आगे और बढ़ाऊं दोस्तों, उससे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि 12 जनवरी को जो है एनवीडिया की तरफ से उनका लैपटॉप में जो ग्राफिक कार्ड यूज होता है दोस्तों नए जनरेशन वाले, उसका लॉन्चिंग इवेंट है। तो डेफिनेटली आप लोगों को वहां पे पता चल जाएगा कि क्या कुछ चीजें लॉन्च होने वाली है। लेकिन दोस्तों कभी भी जो है एनवीडिया ग्राफिक कार्ड लॉन्च करती है तो ऐसा नहीं होता कि सिर्फ और सिर्फ वो लोग जो है ग्राफिक कार्ड के बारे में ही बताएं। मोस्टली जो है उनका लेक्चर उन्हीं के बारे में फोकस रहता है, लेकिन साथ में वो ये भी बताते हैं कि कौन से कौन से लैपटॉप में आप लोगों को देखने को मिलेंगे और एक आध लैपटॉप की जो है दोस्तों आप लोगों को वो एस्टिमेटेड टाइमिंग्स भी बता देते हैं कि भाई इतने मंथ तक जो है ये सब आना जाना है। नाउ लैपटॉप इंडस्ट्री में कभी भी दोस्तों महंगा लैपटॉप एक साथ लॉन्च नहीं होता। आप देखेंगे कि जैसे HP Omen का मैं एग्जांपल देता हूं, जो कि Hp Omen 2020 का, अगर दोस्तों आप देखेंगे तो उसका 1650 से लेके RTX 2070 तक जो है उसका लैपटॉप आपको देखने को मिलेगा। तो सब के सब जो हैं दोस्तों एक साथ लॉन्च हुए हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ RTX 2070 का उन लोगों ने पहले लॉन्च कर दिया, नहीं, ऐसा नहीं होता। सेल ड्राइव करनी है तो मार्केट में जो सबसे ज्यादा कंज्यूमर जिस चीज को खरीदने वाले हैं वो है चीप बजट एंड लैपटॉप, तो वो भी आपको जरूर देखने को मिलेंगे। तो अगर वो ये भी बोले दोस्तों कि हाई एंड वाले लैपटॉप आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे तो जरूर उसी के साथ में आपको जो है उसके चीप वेरिएंट भी देखने को मिल जाएंगे। तो आगे 12 जनवरी को अपने को पता लग जाएगा कि क्या कुछ जो है लॉन्च होने वाला है और कब अपने को मिल जाएगा। नाउ खबर पे वापस आते हैं दोस्तों। यहाँ पे मैं आपको बताता हूं दोस्तों 3050 और 3050 Ti की जो ग्राफिक कार्ड है इसकी अहमियत एक्चुअल में क्या है when it comes to the laptop sale. आप लोगों ने देखा होगा दोस्तों 1660 Ti graphic card है जो कि काफी ज्यादा पॉपुलर हुआ करता था, क्योंकि पॉपुलर है अभी भी। RTX 2060 के लैपटॉप काफी ज्यादा महंगे होते थे और 1650 Ti जो था दोस्तों उतना परफॉर्मेंस नहीं दे पाता था। तो उसी के बीच में जो है दोस्तों 1660 अपना कहीं ना कहीं आ जाता है, जो कि कॉस्ट भी उसकी कम है और क्योंकि उसके अंदर दोस्तों आप लोगों को छह जीबी की DDR6 memory मिलती है तो इसलिए काफी ज्यादा बजट फ्रेंडली उसे माना जाता था। तो इस जनरेशन में दोस्तों उसकी जगह लेने वाले हैं ये RTX 3050, RTX 3050 Ti आपको जो है उसकी जगह लेते देखने को मिलेंगे। परफॉर्मेंस डेफिनेटली उससे काफी ज्यादा जो है आपको हाई देखने को मिलेगा दोस्तों, लेकिन जो प्राइस है समवेयर जो 1660 के जो लैपटॉप हुआ करते थे दोस्तों उसी रेंज के प्राइसिंग में आपको देखने को मिलेंगे। नाउ बात करता हूं दोस्तों मैं यहाँ पे 3050 Ti की, तो यहाँ पे आप लोगों को ये छह जीबी DDR6 memory के साथ में आपको देखने को मिल जाएगा। जो 3050 है वो आपको चार जीबी जो है DDR6 memory के साथ में देखने को मिल जाएगा। उसके साथ में बात करूं दोस्तों यहाँ पे मैं RTX 3060 की, तो यहाँ पे बारह जीबी DDR6 की जो है दोस्तों आप लोगों को मेमोरी देखने को मिल रही है। और दोस्तों मैं बताना चाहता हूं कि RTX 2060 जो है उसकी मेमोरी जो है छह जीबी है। दैट मींस यहाँ पे ऑलमोस्ट आपको उसके, उसके जो अपडेट में आपको मेमोरी जो मिल रही है वो डबल मिल रही है। तो इसका मतलब है कि कीमत में भी जो है आपको कहीं ना कहीं उछाल देखने को मिलेगा, जो RTX 3060 वाले लैपटॉप आपको देखने को मिलेंगे। RTX 2060 वाले लैपटॉप जो है इंडिया में एट प्रेजेंट एक लाख बीस हजार से एक लाख तीस हजार के बीच में है। तो RTX 30 के laptop, 3060 के लैपटॉप कहीं ना कहीं फ्रेंड्स आप लोगों को one lakh forty two one lakh fifty thousand जो है उनका जो है प्राइस पॉइंट शिफ्ट हो जाएगा। वेरास 1350 Ti के लैपटॉप अभी भी जो है दोस्तों इंडिया में कहीं ना कहीं आप लोगों को एक लाख दस हजार के अंदर बाहर में देखने को मिल जाएंगे दोस्तों। बाकी सारी चीजें आप पढ़ सकते हैं, उतना ज्यादा कुछ जो है यहाँ पे दोस्तों इंटरेस्टिंग मुझे कुछ लगा नहीं। नाउ एक और बात दोस्तों मैं यहाँ पे बताना चाहता हूं कि 3050 और 3050 Ti दोनों की जो लैपटॉप की प्राइसिंग होगी दोस्तों कहीं ना कहीं आप लोगों को उसमें से शायद से सात से आठ हजार का अंतर देखने को मिल जाएगा। देखिए दोस्तों इस जनरेशन में क्या हुआ, 1650 से 1650 Ti जो लैपटॉप होता था दोस्तों, जब जिनमें सेम स्पेसिफिकेशंस होती थी, प्राइस गैप जस्ट चार से पांच हजार रहता था। सो कंज्यूमर ज्यादातर यही सोचता है कि 1650 से क्यों ना 1650 Ti पे शिफ्ट हो जाए और एक अच्छा परफॉर्मेंस मिले। तो उसी तरीके से यहाँ पे आपको 3050 और 3050 Ti में भी जो है थोड़ा ट्रैप देखने को मिलने वाला है। और यहाँ पे डिफरेंस दोस्तों कहीं ना कहीं ज्यादा आपको देखने को मिल रहा है। कहाँ एक चार जीबी का मेमोरी आपको देखने को मिलता है और कहाँ आपको छह जीबी का जो है यहाँ पे मेमोरी देखने को मिलता है। उम्मीद है दोस्तों कि ये आने वाला जो साल होगा, ये साल 2021 काफी ज्यादा अच्छा होगा। और आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो डेफिनेटली मेरे चैनल को जो है सब्सक्राइब करके रखिए। Thank you.